सभी जवानों का एक बार फिर से welcome है एक अगेन सेशन में, जहां पर हम navy ssr और इसके अलावा जो एयरफोर्स के एग्ज़ाम है उसके रिगार्डिंग हम मॉक टेस्ट लगातार कंडक्ट कर रहे हैं। मॉक टेस्ट नंबर थर्ड है। इसके पहले दो मॉक में आपने अपना स्कोर चेक किया होगा। मॉक नंबर थर्ड है, इसमें भी आपको करना क्या है, पूरा मॉक अटेंड करना है और देखना है आपका स्कोर क्या रहा है। लास्ट में आपको कमेंट करके बताना है, ठीक है। तो आइए फिर स्टार्ट करते हैं विदाउट डिले। जो क्वेश्चंस बनते हैं उन पे ठीक है, जो नहीं बनते हैं उनको सीरियसली लेना है। उनको अगर आप नोट्स में पेन डाउन कर सकते हैं तो पेन डाउन भी करना है, सो that revision में वो आप रिवाइज कर सकें उन क्वेश्चंस को। पहले क्वेश्चन पे स्टार्ट करते हैं। He said no I am not guilty. उसने कहा, नरेशन का क्वेश्चन आपको पता है, है ना, खासतौर से navy ssr वाले कि आपके एग्जाम में नरेशन और वॉइस के क्वेश्चन बार बार पूछे जा रहे हैं, है ना। अब ये क्या कह रहा है, he said no I am not guilty, है ना। सैड है, सैड का मतलब क्या हो गया, पास्ट हो गया, और पास्ट हो गया तो आगे वाला ही पास्ट बनाओगे आप। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, was not guilty, was not guilty, was not guilty, was not guilty. यहाँ पर तो नॉट है नहीं। तो अब तीन ऑप्शंस में आप देखिए जरा, पहले वाले पे कह रहा sad to know, sad to के बाद ऑब्जेक्ट चाहिए, ऑब्जेक्ट है नहीं। He said that he was not guilty, यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सैड के बाद दैट लगाओगे और इसके बाद he was not guilty, ये आपका करेक्ट आंसर होगा, option number second. Match your answer, आप अपना, अपना आंसर मैच कर सकते हो। आगे चलते हैं, पॉज करके वीडियो को पॉज करके खुद से ट्राई करिए क्या आप सही आंसर दे पा रहे हैं या नहीं। He has given me a book. अब ये देखिए डबल ऑब्जेक्ट वाला वॉइस, वॉइस का चैप्टर अभी क्रैश कोर्स में मैंने कराया हुआ है और रिसेंट में अभी आपने इस चैप्टर को कंप्लीट किया है वॉइस वाले को, हालांकि गोइंग ऑन है। तो जो भाई बंधु क्रैश कोर्स में इनरोल होना चाहते हैं इनरोल हो सकते हैं, फोर मंथ में पूरा कंप्लीट सिलेबस विथ रिवीजन के साथ। आइए यहाँ पर बात करते हैं has given me a book. यहाँ पर दो ऑब्जेक्ट है, एक मी है और एक अ बुक है। There are two object, आप दोनों से बना सकते हो पैसिव। जैसे मी को पहले ले आओगे तो यहाँ पर बन जाएगा I have been given book, book की जगह अ बुक होना चाहिए था by him. I have been given a book by him, I have been आना चाहिए था। आप ये देखिए हैज गिवन है मतलब परफेक्ट का पैसिव है, और परफेक्ट वाले पैसिव में आप ये बात जानते हो कि बीन लगाते हैं। कॉन्टीन्यूस वाले में क्या करते हैं, बीन लगाते हैं, बीइंग। इसमें बीइंग के साथ थर्ड फॉर्म आता है, इसमें बीन के साथ थर्ड फॉर्म आता है। यहाँ पर क्या आ जाएगा आपका बीन आना चाहिए। पहले तो सब में देख लो, यहाँ पर है बीन है, यहाँ पर नहीं है, यहाँ पर भी नहीं है, यहाँ पर है, लेकिन यहाँ पर ये सही ऑब्जेक्ट आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहा है, इस वजह से करेक्ट आंसर आपका फर्स्ट होगा। गिवन के बाद आ बुक होना चाहिए, यहाँ पर आप मिसिंग है और टाइपिंग मिस्टेक हो सकती है। आगे चलते हैं, स्पॉट the misspelled word, इसमें से कौन सा गलत है ये आपको फाइंड आउट करना है, ठीक है। अब इसमें देखिए पहला क्या रहा है, इन क्विस्टिव, इनक्विस्टिव का मतलब होता है जिज्ञासु, है ना। आप क्विस्टिव, वैसे क्वेश्चन तो आप जानते हो, क्वेश्चन से ही वर्ड बना है क्विस्टिव, और इसमें I N लग गया, I N लग गया तो इनक्विस्टिव का मतलब क्यूरियस होता है, जिज्ञासु होता है। इमिनेंट, ये एक वर्ड है, I double M I N E N T, imminent का मतलब अबाउट टू हैपन, ये भी बिल्कुल सही लिखा है। और इग्नोरेंस मतलब होता है अज्ञानता, इग्नोरेंट मतलब होता है अज्ञानी, और ये क्वेश्चन बहुत आता है कि इग्नोरेंट के साथ प्रीपोजिशन क्या लगाते हो, ये वर्ड, ये क्वेश्चन बहुत आता है, इग्नोरेंट के साथ प्रीपोजिशन क्या लगाते हो, ऑफ लगाते हैं। इग्नोरेंट आपका मतलब होता है अज्ञानी होना, ना समझ होना, तो ये सही है। इनोकुअस की स्पेलिंग गलत है, इनोकुअस का मतलब होता है हार्मलेस, इसकी स्पेलिंग होती है I double N O C U O U S, innocuous, I double N O C U O U S, innocuous. ये आपका ऑप्शन नंबर कौन सा होगा, थर्ड। जो, जो मीनिंग मिस स्पेल्ड थे उसको आपको बताना था, वो है आपकी इनोकुअस। आगे चलते हैं sir next, synonym of calamity. Calamity का मतलब क्या होता है? कैलामिटी uh, का मीनिंग बून होता है, डिजास्टर होता है, प्रॉस्पेरिटी या फिर एमिटी। एमिटी का मतलब फ्रेंडशिप होता है, ये वाली बात डिस्कस की है कई बार। एमिटी का मीनिंग होता है फ्रेंडशिप। और ये जो ए एम आई वर्ड आता है ये किसके लिए आता है? ए एम आई वर्ड ये फ्रेंड के लिए आता है, लव के लिए आता है। और A M, A M O word जो आते हैं वो लव के लिए आते हैं, है ना। तो आप ये कह सकते हो। बून मतलब वरदान होता है, डिजास्टर मतलब आपदा होती है, डिजास्टर का मतलब आपदा, प्रॉस्पेरिटी मतलब संपन्नता होती है। और कैलामिटी का मतलब होता है क्या, जिसको आप बोलते हो कैलामिटी का मतलब मुसीबत, जिसको आप कह सकते हो एक तरीके की आपदा, मुसीबत जिसको बोलते हो आप। काली मिट्टी बहुत ज़्यादा त्रासदी लाती है, आप ऐसे याद कर सकते हो इसको निमोनिक्स बना करके कि काली मिट्टी से बहुत ज़्यादा त्रासदी आती है। इसी को क्या कहते हो, इसी को बोलते हो कैटाक्लिज्म। एक वर्ड ये यूज करते हो कैटाक्लिज्म। इसमें कैटा, कैटा का मतलब डाउनफॉल होता है, किसी वर्ड के पहले कैटा लगा देते हो तो उसका मतलब डाउनफॉल होता है। जैसे एक और आता है कैटा, कैटास्ट्रॉफ आता है, कैटास्ट्रॉफ का मतलब भी आपदा होती है, कैटास्ट्रॉफ। माइजरी, माइजरी का मतलब मुसीबत होती है। मिसफॉर्चून, मिसफॉर्चून का मतलब मुसीबत होती है। तो ये सारे वर्ड आप इसमें पढ़ते हो, मिसफॉर्चून है, माइजरी है, कैटास्ट्रॉफ है, कैटाक्लिज्म है, ठीक है। प्रॉस्पेरिटी मतलब संपन्नता होती है, प्रॉस्पेरिटी का मतलब होता है संपन्नता, है ना। तो अब यहाँ पर क्या कहना चाह रहा था, कैलामिटी का सिनोनिम डिजास्टर हो जाएगा, अपोजिट अगर पूछता तो वो हो जाता आपका कौन सा, प्रॉस्पेरिटी। वैसे इनको एडवर्सिटी भी कह सकते हो, कैलामिटी को दूसरे शब्दों में आप एडवर्सिटी भी कह सकते हो। एडवर्सिटी का मतलब मुसीबत होता है, एडवर्स कंडीशन है, विपरीत परिस्थितियाँ हैं, मतलब एडवर्सिटी वाली सिचुएशन है। Antonym of lure, L U R E, lure करने का मतलब क्या होता है, रिपेल करना, अटेम्प्ट करना, अट्रैक्ट करना, अटेम्प्ट करना। अटेम्प्ट करने का मतलब प्रयास करना होता है, अट्रैक्ट करने का मतलब होता है क्या करना, मतलब मोहित करना, सम्मोहित करना, किसी को आकर्षित करना अपनी ओर। जैसे आप बोलते हो फैसिनेट करना, एक वर्ड ये यूज करते हो फैसिनेट, चार्म है, चार्म वर्ड यूज करते हो।
चार्म, या फिर वू करना, या फिर ल्योर करना, या फिर एल्योर, इसी से वर्ड बन जाता है एल्योर, या फिर मैस्मेराइज, एक वर्ड ये पढ़ते हो आप, मैस्मेराइज, है ना, मैस्मेराइज, ये वर्ड भी आप यूज करते हो। और टेम्प्ट करना का मतलब भी वही सेम ही है, टेम्प्ट भी इसी का सिनोनिम है। और इंचांट करना, ये भी वर्ड एक वर्ड आप पढ़ते हो, इंचांट मतलब होता है आकर्षित करना, है ना। और रिपेल करने का मतलब घृणा करना, तो ये लेयर का अपोजिट वर्ड हो जाएगा रिपेल, और रिपल्सन इसी से वर्ड बन जाता है, इसी के नाउन फॉर्म बन जाता है रिपल्सन। रिपल्सन का मतलब होता है घृणा, रिपल मतलब घृणा करना, रिपल्सन का मतलब घृणा होता है। तो दोनों बातें क्लियर है। आगे चलते हैं सेक्शन हार्ट एंड सोल। कोई भी काम अगर आप हार्ट एंड सोल तरीके से कर रहे हो, अगर आप सक्सेस होना चाहते हो तो आप मजबूरी वाली पढ़ाई मत करो, आप अपनी पढ़ाई को कैसे करो, हार्ट एंड सोल तरीके से, है ना। इसका मतलब जो भी काम आप जीवन में कोई भी काम करो वो अधूरे मन से मत करो, नहीं आपको उसमें कभी भी डिजायर्ड जो रिजल्ट है वो आपको नहीं मिलेगा, है ना। तो उसी तरीके से कह रहा है हार्ट एंड सोल, मतलब डिवोटेड होकर के कोई काम कर रहे हो आप, है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा, डिवोटेडली। हार्ट एंड सोल का मतलब होता है डिवोटेडली, जो काम आप पूरे हृदय से, होल हार्टेड, इसी को आप दूसरे शब्दों में कहते हो होल हार्टेड। होल हार्टेड, जैसे आपके माँ बाप क्या कहते हैं कि भाई मन लगा करके पढ़ाई करो, दिल लगा करके पढ़ाई करो, है ना। तो इसका मतलब दे वांट टू, है कि you should study whole heartedly. कैसे आपको पढ़ना है, पूरे दिल से, पूरे मन से, पूरी लगन के साथ पढ़ना है। और उसके लिए सबसे मेन काम क्या है कि आपको इंटरेस्ट जगाना पड़ेगा, आपको उसमें रुचि पैदा करनी पड़ेगी सब्जेक्ट में, तब आप ऐसा कर पाओगे। आगे चलते हैं, कह रहा है we were fatigued on account of so for. अब ये क्या कहना चाह रहे हैं, यहाँ पर आपको फिल करना है, यहाँ पर वर्ब की सही फॉर्म फिल करनी है। वॉक आएगा, वॉक्ड आएगा, हैव वॉक्ड आएगा या हैविंग वॉक्ड आएगा। अब कह रहा है वी वर फटीग्ड, हम थके हुए थे। फटीग, फटीग एक वर्ड है, इसका मतलब होता है थकना, है ना। जैसे इसी से एक वर्ड बन जाता है वीरी, वीरी मतलब होता है थका हुआ, है ना। जैसे मान लो कोई ब्राइड ब्राइड है, है ना, वो क्या है, वो उसने बहुत सारे गहने पहन रखे हैं, तो बहुत ज़्यादा मतलब ओवरलोडेड है, आप ये कह सकते हो। मतलब खास तौर से इसका मतलब मीनिंग क्या है, इसका मतलब वो बहुत ज़्यादा वियर वियरी फील करेगी। तो वियरी को वियर से याद करो, जिसने बहुत सारे क्लॉथ्स, बहुत सारे ज्वेलरी पहन रखी है, वो कैसे फील करेगी, वो बहुत ज़्यादा वियरी फील करेगी। इसको ऐसे लर्न भी कर सकते हो आप वियरी को, है ना। अब आगे क्या कह रहा है, अब देखो इसमें कह रहा है on account of, on account of मतलब होता है के कारण, ये एक प्रीपोजिशनल फ्रेज है। अब इसके बाद आपको सही वर्ब की फॉर्म फिल करनी है। तो अब इसमें एक सिंपल सा पॉइंट बताता हूँ मैं आपको कि ऑफ क्या है, प्रीपोजिशन, और प्रीपोजिशन के बाद जो वर्ब आती है वो वर्ब आती है आईएनजी फॉर्म में। ये वाली बात आपको क्लियर होनी चाहिए कि जब भी आप कोई प्रपोजिशन लिखते हो, प्रपोजिशन के बाद आपको वर्ब लिखनी है, तो sir that verb should be written in ING form, वो वर्ब आईएनजी फॉर्म में होनी चाहिए, ठीक है। तो अब आप देखिए यहाँ पर वॉक नहीं आएगा, वॉक नहीं आएगा, हैव वॉक नहीं, हैविंग आएगा, इसलिए करेक्ट आंसर आपका फोर्थ हो जाएगा। We were fatigued on account of having walked, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं, कह रहा है Humpty Dumpty on a wall.
यहाँ पर सही वर्ब की फॉर्म फिल करनी है। कह रहा है हम्प्टी डम्प्टी सिट होगा, सिट्स होगा, सैट होगा या फिर हैव सिट होगा। तो ये क्या कह रहा है, on a wall, Humpty Humpy Humpy और डम्प्टी जो हैं वो वॉल पर बैठ गए। अब यहाँ पर या तो प्रेजेंट के साथ या तो पास्ट के साथ, ये वन टाइम एक्शन है, कोई रेगुलर एक्शन ऐसा नहीं है कि आप प्रेजेंट में बनाए तो ये दोनों तो हट गए। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका कौन सा, सैट। आगे चलते हैं next, I would come I am engaged. कह रहा है I would come, I would come I am engaged, ठीक है। अब ये कह रहा है only, hence, since, only that. तो कह रहा है I would come, मैं आऊँगा, केवल एक ही शर्त पर आऊँगा, if I am engaged, यदि मैं उस चीज़ में शामिल हूँ, मैं भी इन्वॉल्व हूँ तो तो मैं आऊँगा, नहीं अदरवाइज मैं नहीं आऊँगा। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ओनली that. Since मतलब क्योंकि होता है, हेंस मतलब इसलिए होता है, ओनली मतलब केवल होता है। तो अगर आपको वर्ड के अर्थ भी पता है तब भी आप इस क्वेश्चन का आंसर सही कर पाएंगे। आगे चलते हैं sir, he charges interest nine percent, है ना। कह रहा वो ही चार्जेस इंटरेस्ट, वो इंटरेस्ट चार्ज करता है कितने परसेंट, कह रहा नाइन परसेंट। टू आएगा, एट आएगा, फॉर आएगा या फ्रॉम आएगा। वैसे कीमत के लिए अलग अलग तरीके के प्रपोजिशन आप यूज करते हो। कोई भी चीज़ कितने आ, कितने रेट पे बेची जा रही है, है ना, वो फिर वहाँ पर आप यूज करते हो एट का, है ना। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा एट। लेकिन कई बार आप फॉर भी लगाते हो, जैसे कहा जाए this pen costed me, this pen cost me, this pen cost me R S fifty, me R S fifty, for R S fifty, ये है आपका आर एस फिफ्टी। ये आप इस तरीके से बना रहे हो। और अगर रेट, केवल रेट बताना चाह रहे हो, आपको रेट बताना चाह रहे हो तो फिर एट लगाओ। आपने कहा कि जैसे मान लो आप कहना कहना चाह रहे हो कि ट्वेंटी रुपीज़ आ किलो, है ना, वहाँ पर, तो आप क्या कहोगे एट ट्वेंटी रुपीज़। तो अगर रेट बताना चाह रहे हो स्पेशली किसी चीज़ के तो फिर वहाँ पर एट ज़्यादा सही है। इंटरेस्ट बताना चाह रहे हो, परसेंटेज बताना चाह रहे हो तो भी फिर एट का यूज ज़्यादा बेहतर होता है। The book book lies the table. अब यहाँ पर वैसे तो आप कहोगे कि सर यहाँ पर in, at, upon, from, from अलग होने के केस में तो बनेगा नहीं। एट सर्टन प्लेसेस पे आता है, ये क्या आता है सर्टेन प्लेसेस पे, ऐसा नहीं कि एट का यूज कहीं भी कर दो, ये सर्टेन प्लेसेस के लिए आता है। जैसे आप कहते हो at the railway station, at the bus stand, at the bus terminal, है ना, तो इनके लिए एट द पोस्ट ऑफिस, यहाँ पर आप इनके लिए जो प्लेसेस फिक्स्ड हैं उनके लिए आप एट के यूज करिए। हर जगह एट मत लगाया करिए, एट के यूसेस सर्टन है, चाहे वो टाइम के रेफरेंस में चाहे वो प्लेस के रेफरेंस में, दोनों रेफरेंसेस में एक ऐसे होता है फिक्स होते हैं। अब इन तो लगेगा नहीं क्योंकि टेबल में बुक है, ये वाली बात कहोगे नहीं, तो इसलिए करेक्ट आंसर आपका अपॉन आएगा। लेकिन आप ढूंढ रहे थे यहाँ पर क्या ऑन, जो कि ऑन यहाँ पर गिवन नहीं है, इसलिए आप ऑन के साथ जा रहे हैं। ऐसे कई टर्म कंडीशन जैसे डिपेंड के साथ ऑन अपॉन लगाते हो आप, कई बार ऑन नहीं मिलता तो फिर आप अपॉन के साथ जाते हो, है ना। आगे चलते हैं नेक्स्ट, My friend the magistrate of this place on leave, on leave. अब ये क्या कह रहा है, मेरा मित्र uh, जो कि मजिस्ट्रेट ऑफ दिस प्लेस, जो इस प्लेस का, इस जगह का मजिस्ट्रेट है, ऑन लीव, वो छुट्टी पर है, ये कहना चाह रहा है। अब आप क्या करोगे, एक बात आपको मैंने सिखाई थी कि सब्जेक्ट के बाद कई बार हम क्या करते हैं, अपोजिटिव केस लिख देते हैं, केस इन अपोजिशन, इसको बोलते हैं अपोजिटिव केस। तो वर्ब जो आती है वो सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग ही आती है, ये जो जो अपोजिटिव केस है उसके अकॉर्डिंग वर्ब नहीं आती। जैसे माय फ्रेंड सब्जेक्ट हो गया और ये जो लिख रहा हूँ the magistrate of this place, ये आपका अपोजिटिव केस बन गया, एसी बन गया, है ना। तो ये क्या है, अल्टरनेटिव करंट नहीं, एसी का मतलब इस इट मीन्स अपोजिटिव केस। तो यहाँ पर जो आप फिल करना चाह रहे हो वो माय फ्रेंड के अनुसार। अब क्या आएगा, आर तो आएगा नहीं, हैज हैव बीन तो वैसे भी नहीं लगेगा, पोजीशन की कोई बात ही नहीं है। कह रहे इज ऑन लीव, छुट्टी पर है, करेक्ट आंसर होगा इज। आगे चलते हैं next, what are you listening to. अब ये आ, वो बंधु फंस जाएंगे इस क्वेश्चन में जो प्रॉपरली एक एक चीज़ को कन्वर्ट करके बनाने की कोशिश करेंगे। तो आपको ऐसा नहीं करना है, आपको क्या करना है, आपको ध्यान से सुनना है। कह रहे what are you listening, are listening, आपको ऑप्शन से एलिमिनेट करना है। आर लिसनिंग का मतलब हो गया कॉन्टिन्यूस का, कॉन्टिन्यूस सेंटेंस है, कॉन्टिन्यूस का पैसिव बनाना है। पैसिव बनाना है तो कॉन्टिन्यूस वाले में बीइंग लगाते हो, है ना। तो बीइंग प्लस थर्ड फॉर्म आप ढूंढो कहाँ पर है, पहले वाले में बीइंग नहीं लगा, दूसरे वाले में भी नहीं लगा, तीसरे वाले में लगा है, चौथे वाले में नहीं लगा। ये आपका आंसर क्लियर हो गया। और आप बनाने बैठोगे तो आप फंस जाओगे, क्योंकि एक बात बताता हूँ मैं आपको इस सेंटेंस में, अगर आप कन्वर्ट ही करना चाहते हो तो ये जो व्हाट है ये आपका एक्चुअली ऑब्जेक्ट है, what are you, you subject है। अब जब आप इसका पैसिव बनाओगे तो व्हाट से ही स्टार्ट करोगे। तो देखो what is being listened by you, अब ये बाय सब्जेक्ट है इसलिए बाय यू लिख दिया। आगे चलते हैं next, antonym of reckless. Reckless का मतलब क्या होता है, कह रहा रैश है, माइल्ड है, अनवाइज है, प्रूडेंट है। प्रूडेंट का मतलब क्या होता है, विवेकी, समझदार, जो बहुत बुद्धिमानी से कोई काम करता है, इसी को आप वाइज बोलते हो, इसी को आप इंटेलिजेंट बोलते हो, इसी को आप सगासियस बोलते हो, इसी को आप जुडिशियस बोलते हो, है ना। अब कह रहा है अनवाइज ये मूर्ख है, और माइल्ड मतलब मजदूर होता है, रैश मतलब लापरवाही से, रैकलेसली का मतलब होता है जो लापरवाही से काम करता है, समझदारी से काम नहीं करता है। तो अपोजिट कैसा हो जाएगा, प्रूडेंट हो जाएगा इसका अपोजिट। फोर्टीन का करेक्ट आंसर होगा फोर्थ। एंटोनिम पूछ रहा था, a strong desire to return home, home sickness, है ना। कह रहा है एक ऐसी डिजायर जिसमें व्यक्ति क्या करता है, होम सिकनेस की बात करता है। होम सिकनेस मतलब पुरानी चीज़ों में खो जाना। होम सिकनेस का मतलब है पुरानी चीज़ों में खो जाना, जैसे आप आप अपने बचपन की यादों पे खो जाते हो, है ना, ठीक है। और फिर आप गाते हो बढ़िया मस्त मत म, मंद मंद स्वर में गाते हो, है ना, सोनू मेरी डार्लिंग बचपन का प्यार है, तो वही कहना चाह रहा है। क्या कहोगे? इफ ए मेरल है, वर्साटाइल है, नॉस्टैल्जिया है, स्टोइक। स्टोइक का मतलब होता है तटस्थ, तटस्थ का मतलब होता है जो सुख दुख में एक समान रहे। अच्छा, नॉस्टैल्जिया पुरानी यादें होती हैं, ये आपका करेक्ट आंसर होगा और इसको लर्न भी कर सकते हो। नॉस्टैल्जिया का मतलब नाश्ता लिया, आपने कहीं पर नाश्ता लिया था कभी और वो आज भी आपको याद है। आप कहते हो वहाँ के समोसे, जो शर्मा जी के समोसे हैं वो बड़े फेमस हैं, है ना, पंडित जी के छोले बड़े फेमस हैं, आप ऐसे याद रखते हो, है ना। चलिए आगे बढ़ता है नेक्स्ट। अगला कह रहा है I my exercise by then. अब ये वाला टर्म तो वैसे पहले भी डिस्कस कर चुका हूँ मैं आपके साथ, अगर आपको याद आ रहा हो तो। बाई के साथ जब आप टाइम लगाते हो, प्लस टाइम लगाते हो तो इसके साथ दो टेंस बनते हैं बेसिकली आपके। एक बनता है आपका पास्ट परफेक्ट, एक बनता है आपका फ्यूचर परफेक्ट। एक आपका बनता है पास्ट का परफेक्ट, एक बनता है पास्ट का परफेक्ट और एक बनता है फ्यूचर का परफेक्ट, फ्यूचर का परफेक्ट। अब आप देख लीजिए, फिलहाल यहाँ तो पास्ट वाला तो कोई है नहीं, फ्यूचर परफेक्ट बन जाएगा। शैल हैव रिटर्न आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, मैच्योर आंसर। आगे चलते हैं। My strength is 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 the strength of ten, my heart is pure. मेरी जो शक्ति है वो लगभग दस के बराबर है, है ना, मेरी जो पावर है वो लगभग दस के बराबर है। माई हार्ट इज प्योर, मेरा हृदय जो है वो प्योर है। इल्स है, लस्ट है, बिकॉज है, द फैक्ट है। अब ऐसा क्यों है? क्योंकि मैं प्योर हूँ, रीजन बताना चाह रहा हूँ, और रीजन के लिए आप आंसर होगा यहाँ पर बिकॉज, है ना। क्या कहना चाह रहा है? My strength is is the strength of ten, मेरी जो शक्ति है वो लगभग दस लोगों की शक्ति के बराबर है, क्योंकि मैं प्योर हूँ, क्योंकि सच्चाई में पावर होती है, ये बात कहना चाह रहा है ये, है ना। तो यहाँ पर आ जाएगा correct answer because. Walk quickly you will not overtake him, है ना। कह रहा तेज चलो नहीं तो तुम ओवरटेक नहीं कर पाओगे। अब यहाँ पर क्या होगा? यहाँ पर इफ आएगा, इल्स आएगा, अनलेस आएगा, अंटिल आएगा। अच्छा, अंटिल आने से रहा, अनलेस आने से रहा, इफ यदि अगर कंडीशन बताता है, यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा इल्स। इल्स का मतलब होता है अन्यथा। कह रहा तेज चलो नहीं, अन्यथा कहीं ऐसा ना हो कि तुम उसको ओवरटेक नहीं कर पाओगे। तेज चलो नहीं तो तुम उसको ओवरटेक नहीं कर पाओगे, अन्यथा तुम उसको ओवरटेक नहीं कर पाओगे। हिज स्किल कम्स प्रैक्टिस, कह रहा है उसकी जो स्किल है वो कहाँ से आती है, कैसे आती है? ऑफ है, टू है, अबाउट है, फ्रॉम है। तो कह रहा है his skill come from practice, उसकी जो स्किल है वो कहाँ से आती है? प्रैक्टिस से आती है। ये टोटली किस चीज़ पर डिपेंड है? जो टोटली प्रैक्टिस पर डिपेंड है, ये कहना चाह रहा है। कह रहा है he said how is your father, again narration का क्वेश्चन है, आइए बात कर लेते हैं। ही सैड, सैड मतलब पास्ट हो गया। अच्छा पास्ट हो गया तो एज किस में चेंज हो जाएगा? सर वॉज में चेंज हो जाएगा। अब आप देखो जरा, वॉज वॉज वॉज, सब जगह वॉज है। अब यहाँ पर देखो आस्क्ड, He asked, he asked that, that तो नहीं लगेगा इंट्रोगेटिव में, या तो इफ या वेदर या फिर क्वेश्चन वर्ड लगता है। तो पहला तो रिमूव हो गया, दूसरे वाले पे हाउ माई फादर वाज आएगा, ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा, हाउ माई फादर वॉज। ठीक है, क्लियर हो गई बात। आइए आगे चलते हैं नेक्स्ट। कह रहा है when did they visit the Taj, है ना, when did they visit the Taj, did है, डिड क्या मतलब पास्ट इंडेफिनिट है, तो इसका मतलब वाज वर्ड लगाओगे, वाज वर्ड के साथ थर्ड फॉर्म। अब आप देखिए वॉज है, वॉज है, या डिड है या हैड है, व्हेन और बाय व्हेन नहीं लगेगा, when was the Taj visited by them, correct answer हो जाएगा आपका सेकंड। तो कह रहा है by when was the Taj visited by them, है ना। अब बाय व्हेन नहीं लगाओगे, वो तो हु वाले केस में आप यूज करते हो, क्योंकि वो जो हु होता है वो सब्जेक्ट होता है, हुम जो होता है वो ऑब्जेक्ट होता है, तो उस केस में आप बाय हुम लिख पाते हो, है ना। तो यहाँ पर सिंपली ये क्वेश्चन वर्ड है और द ताज को पहले लाओगे उसके अकॉर्डिंग वॉज लगेगा, when was the Taj visited by them, ये करेक्ट आंसर हो जाएगा सेकंड। आगे चलते हैं सर नेक्स्ट है, ठीक है। तो ये टोटल आज वाले में कमी क्वेश्चन है मेरे ख्याल से 21 है, वैसे 25 क्वेश्चन का सेट होना चाहिए था, कोई बात नहीं, आप 21 में ही एनालिसिस करके मुझे बताइएगा आपका स्कोर क्या रहा है इन 21 क्वेश्चंस में, है ना। तो टेल मी योर स्कोर्स, और, अ, बाकी इसके अलावा भी मॉक टेस्ट का सिलसिला आपके साथ लगातार जारी रहेगा, ठीक है। Thank you, thanks for attending this valuable session, thank you everyone, जय हिंद।